Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटे छोटे स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं, साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है चेंज योर mindset. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके अंदर जितने भी हम सेंटेंस सीखेंगे, प्रेजेंट टेंस का यूज़ रहेगा इसके अंदर, फ्यूचर टेंस का यूज़ रहेगा, हैज़ टू हैव टू का यूज़ आपको इसमें देखने को मिलेगा और काफ़ी सारे मॉडल वर्ब्स जो होती हैं हमारी उनका भी यूज़ आपको इसमें देखने को मिलेगा। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। If you want to change your life you have to change your mindset. If यदि, you want तुम चाहते हो, टू चेंज बदलना, योर लाइफ, योर मीन्स आपका, लाइफ मीन्स जीवन। यदि आप अपना जीवन बदलना चाहते हो, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है हमारा, ठीक है। You have to, you means तुम्हें, हैव टू का मतलब क्या होता है, जब भी हम बोलना चाहते हैं करना है, जब भी हमारे सेंटेंस के लास्ट में ना है आता है, चेंज यानी कि बदलना है, योर mindset आपका mindset मतलब मानसिकता, तब हम हैव टू का यूज़ करते हैं। तो यदि आप अपना जीवन बदलना चाहते हो तो आपको अपनी मानसिकता को बदलना है। इट्स दैट सिंपल, ये इतना ही सरल है। एंड और येट फिर भी, सो डिफिकल्ट और उतना ही कठिन। ये बहुत सिंपल यानी कि सरल है, उतना ही कठिन। We get stuck in our ways. We get stuck, get stuck यानी कि अटक जाना या फिर फंस जाना। हम फंस जाते हैं फिर हम अटक जाते हैं in our ways. In our ways यानी कि हमारे तरीकों में, हम हमारे तरीकों में फंस जाते हैं या अटक जाते हैं। Clinging to old beliefs, clinging यानी कि चिपके रहना, टू ओल्ड बिलीफ यानी कि पुरानी मान्यताओं या फिर पुराने विश्वासों में चिपके रहना। Even when they are no longer serving us, even फिर भी या फिर भी या फिर यहाँ तक कि व्हेन जब, they are no longer, they are यानी कि वे हैं, नो लॉन्गर का मतलब होता है क्या, और कुछ नहीं कर रही हैं, सर्विंग यानी कि अस, वो हमें और सेवा नहीं दे रही हैं, फिर भी हम पुरानी मान्यताओं से चिपके रहते हैं, पुरानी मान्यताओं से या पुराने विश्वासों से चिपके रहते हैं। बट लेकिन if we can shift our perspective, यदि लेकिन यदि या फिर अगर, वी कैन शिफ्ट, कैन का मतलब होता है सकते हैं, एबिलिटी बताता है हमारा most of the time. We can हम सकते हैं, शिफ्ट यानी कि हम परिवर्तित कर सकते हैं या फिर बदल सकते हैं आवर पर्सपेक्टिव, हमारे दृष्टिकोण को। यदि हम हमारे दृष्टिकोण को परिवर्तित कर सकते हैं या बदल सकते हैं, and open our, open means खोल सकते हैं, आवर माइंड्स हमारे दिमाग को खोल सकते हैं, to new possibilities, to new यानी कि नई के लिए, पॉसिबिलिटीज यानी कि नई संभावनाओं के लिए हमारे दिमाग को खोल सकते हैं। We can create the lives we want to live.
We can create हम बना सकते हैं द लाइफ हम जीवन बना सकते हैं we want to live जिसे हम जीना चाहते हैं। हम वह जीवन बना सकते हैं जिसे हम जीना चाहते हैं। हम अगर अपने mindset को, यानी कि हम अपने दिमाग को अगर खोलते हैं और ओपन करते हैं नई संभावनाओं के लिए। So how do we go about changing our mindset so तो how do we go हम कैसे कर सकते हैं? यहाँ पे गो का मतलब जाना नहीं है। अबाउट चेंजिंग यानी कि हम कैसे अपने दिमाग को, अपनी मानसिकता को चेंज कर सकते हैं या बदल सकते हैं। It starts with recognizing that's it's possible it starts ये शुरू होता है विथ रिकॉग्नाइजिंग रिकॉग्नाइज का मतलब क्या होता है? पहचानने से। ये पहचानने से शुरू होता है दैट्स इट्स पॉसिबल कि यह संभव है। ये पहचानने से शुरू होता है कि ये संभव है। एंड और then taking the steps needed to make it happen and और then taking तब लेना। टेकिंग यानी कि लेते रहना। द स्टेप्स उन कदमों को लेते रहना नीडेड जिनकी आवश्यकता है to make it happen make it happen का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज़ करने के लिए या होने के लिए। तो हमें उन कदमों को, कोई भी चीज़ करने के लिए या होने के लिए उन कदमों को लेने की आवश्यकता है। Are you ready to make a change क्या आप एक चेंज के लिए, बदलाव के लिए तैयार हैं? Keep reading and listen to the podcast for keep reading यानी कि पढ़ते रहें एंड लिसन और सुनते रहें to the podcast for podcast मतलब क्या होते हैं? आप लोगों ने आजकल बहुत ज़्यादा सुना होगा, कोई भी चीज़ आप सुनते रहो नॉर्मली तो कीप रीडिंग सुनते रीडिंग यानी कि पढ़ते रहें एंड सुनते रहें टू पॉडकास्ट टू टिप्स यानी कि युक्तियों के लिए टिप्स के लिए, जो भी आपको आइडियाज़ मिल रहे हैं उनके लिए on how to get started तो how to get started कि आपको कैसे शुरू करना है, उसके लिए आप पढ़ते रहें और सुनते रहें। If you set a clear achievable goal for yourself if यदि you set आप निर्धारित करते हो, ठीक है? सेट होता है हमारी, उसकी सेकेंड फॉर्म भी होता है और सेट मतलब निर्धारित करना भी होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है? If you set अगर आप निर्धारित करते हो अ क्लियर एक स्पष्ट और हासिल करने वाला लक्ष्य फॉर योर सेल्फ अपने आप के लिए अचीवेबल यानी कि हासिल करने वाला। If it will allow allow यानी कि ये आपको अनुमति देगा यू टू फोकस फोकस यानी कि किसी भी चीज़ के ऊपर आपका ध्यान केंद्रित करना ऑन वन टास्क किसी एक कार्य के ऊपर आपका ध्यान केंद्रित करने में आपको अनुमति देगा एट अ टाइम एक समय पर। अनटिल कंप्लीटेड जब तक कि वो कंप्लीट नहीं होता है, यानी कि जब तक कि वो पूर्ण नहीं होता है तब तक के लिए।
Focusing on your goals, focusing यानी कि ध्यान केंद्रित करते रहना आपके लक्ष्य पर। बिल्डिंग गुड हैबिट्स, बिल्डिंग बनाते रहना अच्छी आदतें। आईएनजी का यूज हो रहा है, कंटिन्यूस फॉर्म, कंटिन्यूस एक्शन ये बता रहा है। ये चीज़ मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, जहाँ पर भी आ रहा है इसका सिंपली मीनिंग हो जाता है करते रहना, कोई भी चीज़ है उसको करते रहना। तो बिल्डिंग गुड हैबिट्स, अच्छी आदतें बनाते रहना। Staying away from people, staying away यानी कि दूर रहते रहना उन लोगों से हु डोंट इनकरेज यू, जो आपको प्रोत्साहित नहीं करते, उन लोगों से दूर रहना। एंड और हैविंग अ हेल्दी डाइट, और होना अ हेल्दी डाइट यानी कि एक उचित आहार या स्वस्थ आहार लेना, बोथ दोनों के लिए mentally and physically constantly enable enable you to free. Both दोनों ही मेंटली यानी कि मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के लिए उचित आहार लेना, कॉन्स्टेंटली लगातार, इनेबल यानी कि सक्षम होना, सक्षम होता है you to free, you means तुम्हें, टू फ्री यानी कि मुक्त करना। किसी भी चीज़ को हम बोलते हैं ना कि ये चीज़ फ्री है यानी कि मुफ्त है या फिर मुक्त करना, दोनों का मीनिंग सेम ही होता है, मुक्त या मुफ्त, ठीक है। You to from your, from your the change of your past, from yourself आपके अपने आप को, योर सेल्फ यानी कि आप अपने आप को, from the change, change of past, change of past का मतलब क्या होता है, अतीत की जो जंजीरें हैं उनसे, उनसे अपने आप को मुक्त करने में शारीरिक और मानसिक रूप में आपकी वो मदद करता है। Keeping your head clear of negativity, keeping रखते रहना, योर हेड आपके दिमाग को, clear from, clear of negativity यानी कि नकारात्मकता से साफ रखना अपने दिमाग को, is absolutely crucial. Is means है एब्सोल्युटली का मतलब कहता है पूर्ण रूप से वो महत्वपूर्ण है। आपके अपने दिमाग को नकारात्मकता से साफ रखना पूर्ण रूप से महत्वपूर्ण है। And on occasion you may need assistance to build good mental health. And on occasional, occasion का मतलब क्या होता है, कभी कभी, जैसे कि और कभी कभी यू मे नीड आपको आवश्यकता हो सकती है, मे का मतलब होता है शायद हो सकती है, ठीक है, ये हमारा मॉडल होता है, आपको शायद हो सकती है, नीड आवश्यकता, असिस्टेंस यानी कि सहायक की, to build good mental health, build बनाने के लिए एक मानसिक अच्छे स्वास्थ्य को बनाने के लिए आपको एक सहायक की आवश्यकता हो सकती है। गुड सेल्फ केयर एक अच्छी स्वयं की देखभाल की, ऑल्सो हेल्प्स यू आपके साथ ही वो मदद करता है, you means तुम्हें, to free yourself, to free यानी कि मुक्त करने में आपको, फ्रॉम बैड हैबिट्स बुरी आदतों से, दैट कॉज स्ट्रेस जो स्ट्रेस का यानी कि तनाव का कारण है। कॉज का मतलब होता है कारण, स्ट्रेस यानी कि तनाव का, जो तनाव का कारण है वो आपको आ, उन चीज़ों से अच्छी आदतें जो हैं वो आपको उनसे मुक्त करने में मदद करती हैं। I hope ये टॉपिक जो है आपको पसंद आया होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप डीपली इसको समझेंगे तो। और कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करती हूँ डिफरेंट टॉपिक्स में आपके साथ में शेयर करूँ, जिससे कि हम डिफरेंट चीज़ों को भी सीखें, उन टॉपिक्स के बारे में भी सीखें और उनसे हमें कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिले। I hope ये वीडियो और ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के जो थ्री वर्ड्स है जिनसे हमें सेंटेंस बनाना है कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। फर्स्ट है हमारा mindset यानी कि मानसिकता। नेक्स्ट है पॉसिबिलिटीज़ संभावनाएं। एंड थर्ड है ओकेजन। ओकेजन मीन्स कभी कभी या कभी कभार, हम बोलते हैं कि कभी कभी ये चीज़ करता हूँ, ओकेजनली। तीनों वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। आज के जो थ्री वर्ड है हमारे डिक्टेशन के, फर्स्ट है क्लिंगिंग, नेक्स्ट है एब्सोल्युटली एंड थर्ड है chains. Clinging, absolutely, chains. I hope ये वीडियो, ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसे लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.